Good morning class third. This is our mathematics video and uh, this is our book Brilliant's Composite Mathematics. Last video में हम chapter number four exercise four B को डिस्कस कर रहे थे और हमने अभी तक क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन तक सॉल्व कर लिए थे। मैंने आपको homework में ट्वेंटी टू से थर्टी सेवन तक क्वेश्चन दिए थे। आई होप आपने अच्छे से किए होंगे और अब हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से स्टार्ट करते हैं। Seven thousand two hundred sixty sixty three में से हमें माइनस करना है six thousand eight hundred ninety four को, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, कॉलम वाइज सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। छोटी डिजिट है तो लेफ्ट हैंड साइड से हम कैरी लेंगे। थ्री से नहीं कटेगा, थ्री में से फोर माइनस नहीं होगा तो हमने यहाँ से ले लिया। सिक्स का क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। थ्री का क्या हो जाएगा, सॉरी थ्री का हो जाएगा थर्टीन, ठीक है ना। अब हम थर्टीन में से किसको माइनस करेंगे, फोर को माइनस करेंगे। तो थर्टीन में से फोर गए, कितना बचेगा हमारे पास, नाइन। अब यहाँ पे फाइव है, फाइव में से नाइन माइनस नहीं होगा तो हमने इधर से कैरी ले ली, इधर कैरी ले लेंगे तो इधर बच जाएगा वन और इधर कितना हो जाएगा ten plus five fifteen. Fifteen में से नाइन माइनस करेंगे तो फिफ्टीन में से नाइन गए, कितने बचेंगे, सिक्स। अब वन में से एट फिर से माइनस नहीं होगा तो टू, इधर सेवन से फिर से कैरी ले लिया तो सेवन का क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और वन का क्या हो जाएगा, ten plus one eleven, eleven में से एट गए, कितना बचेगा, थ्री, और सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ट्वेंटी थ्री। इसमें क्या करना है, seven thousand eight hundred sixty five में से four thousand nine hundred eighty four को माइनस करना है। फाइव में से फोर गए, वन, सिक्स में से एट माइनस नहीं होंगे, इधर से हमने कैरी ले लिया, एट का कितना हो गया सेवन और सिक्स का कितना हो गया ten plus six sixteen. Sixteen में से एट माइनस करेंगे क्या हो जाएगा, एट बचेंगे, ठीक है। उसके बाद सेवन में से नाइन माइनस नहीं होंगे तो यहाँ से एक कैरी ले लेती हूँ, यहाँ कितने हो जाएंगे, टेन प्लस सेवन सेवनटीन। अब सेवनटीन में से नाइन माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा एट, ठीक है। सेवनटीन माइनस नाइन कितना आ जाएगा, एट। सिक्स में से फोर गए, कितना आ जाएगा, टू। तो क्या हो जाएगा answer, two thousand eight hundred eighty one. Question number twenty four पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं। सिक्स थाउज़ेंड में से कितना माइनस करना है? Four thousand nine hundred eighty seven. ये वाला क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले थोड़ी सी बातें करना चाहूँगी। एक बच्चा है वैदिक, काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है वैदिक आपने, क्वाइट इम्प्रेसिव, बट साथ में जब माइनस के सम की हम बात करते हैं तो आपने कुछ मिस्टेक्स की हुई हैं। आई थिंक आपको माइनस के सम स्पेशली जो कैरी ओवर लेने वाले सम हैं, बोरोइंग वाले सम हैं, उनमें मिस्टेक कर रहे हो आप। तो मैं एक बार एक क्वेश्चन डिस्कस करना चाहूँगी। 78 में से आपने माइनस किया 59 को, ठीक है, तो 8 में से 9 नहीं जाएगा तो आपने इधर से कैरी लिया, इधर कितना हो जाएगा 10 प्लस एट एटीन, एटीन में से 9 माइनस किया तो आ गया 9। अब यहाँ 7 है, 7 से एक इधर कैरी ले गए तो 7 काट के क्या आ जाएगा, 7 को काट के आ जाएगा 6। अब 6 में से 5 माइनस करेंगे तो 2 नहीं 1 बचेंगे। जब हम इधर से कुछ उधर लेके जाएँगे अपने घर में, आपके पास दस रुपए हैं, दस में से आप कि, किसी को एक रुपए दे देंगे तो आपके पास तो एक कम हो जाएगा ना, कितने रुपए बचेंगे, नौ रुपए बचेंगे। तो इसीलिए एक कम लेके चलेंगे जब आप कैरी करेंगे, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, सेवन में से फाइव जाएँगे तो टू आएगा, पर सेवन नहीं है हमारे पास, कितना है, सिक्स है, तो सिक्स में से फाइव गए वन। तो माइनस वाले सम स्पेशली जो बोरोइंग वाले थे उनमें काफ़ी मिस्टेक की हुई है। उसके अलावा जहाँ पे ज़ीरो है वहाँ पे कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है, एक बार दोबारा देख लेंगे। फाइव में से नाइन माइनस नहीं होंगे तो फाइव से उधर चले हम, ये देखो वंस टेंस और हंड्रेड हमेशा लिख के क्वेश्चंस करना है, बिना ones tens hundred place value लिखे बिना हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब फाइव में से नाइन माइनस नहीं हुआ तो मैं किसके पास जाऊंगी, टेंस के पास जाऊंगी। टेन से मैंने बोरो करने के लिए बोला, अब उसके पास तो ज़ीरो है, वो तो खुद ही उसके पास कुछ नहीं है, वो दूसरे को क्या देगा, तो वो किसके पास जाएगा, हंड्रेड के पास, अपने से बड़े के पास ही जाएगा ना, जिसके पास कुछ होगा उसी से मांगेगा। तो टेंस वाला किसके पास गया, हंड्रेड के पास। हंड्रेड के पास कितने थे, सिक्स, तो सिक्स से उसने एक इधर दे दिए, सिक्स में से एक उधर गए तो यहाँ कितने बचे, फाइव बचेंगे, ठीक है। सिक्स में से एक उधर दिए तो काट के साथ के साथ लिख दिया फाइव। अब देखेंगे इधर कितने हैं, इधर से एक आया, वन हंड्रेड आए, यानी कि टेन टेंस आ गए, है ना। तो जीरो का क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। अब टेन में से इसने एक उधर दे दिया, टेन में से एक दिया तो टेन को काट के क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। अब टेन नहीं रहेगा यहाँ पे, टेन का क्या बन गया, नाइन, क्योंकि टेंस ने एक किसको दे दिया? वंस को दे दिया। अब इधर से वन चले गया, पर कितने गया? टेन वंस गए ना इधर तो क्योंकि इधर वन टेंस था तो यानी कि टेन उधर गए। वंस प्लेस पे जाके कितने हो जाएँगे? टेन। टेन प्लस फाइव कितना हो जाएगा? फिफ्टीन, ठीक है? तो फिफ्टीन में से नाइन माइनस हो जाएगा, सिक्स आ गया, आपने ठीक किया है। उसके बाद यहाँ टेन में से नहीं माइनस करेंगे क्योंकि इसने एक उधर दे दिया, इसके पास कितने बचेंगे? नाइन बचेंगे। तो नाइन में से वन माइनस किए कितने आ जाएँगे? एट आ जाएँगे। और सिक्स ने भी तो एक दिया था, सबसे पहले तो उसी ने दिया था। सिक्स का कितना बन जाएगा? फाइव बन जाएगा और फाइव में से फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? वन। तो वैदिक काफ़ी जो माइनस के जहाँ पे स्पेशली ज़ीरो जब आ रहा है, आप काफ़ी मिस्टेक कर रहे हैं तो इस चीज़ को ध्यान से देखेंगे एक बार और कोशिश करेंगे इन सम्स को एक बार दोबारा करें, ठीक है ना? आ, ये स्टार्टिंग का था, चलो कोई बात नहीं। अब हमने SUBTRACTION का टॉपिक काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया है तो I don't think so अब आपको कोई प्रॉब्लम होगी। पर अगर कोई प्रॉब्लम है तो बार बार कॉन्सेप्ट को ध्यान से देखेंगे और फिर क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है, आगे भी ऐसे ही करते रहें। और भी मैं बच्चों की नोटबुक्स चेक कर रही थी तो आपकी जो कमियाँ होंगी वो मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी, ठीक है। अब हम question number twenty four discuss करते हैं। देखो वंस प्लेस पे क्या है? ज़ीरो। ज़ीरो में से सेवन माइनस नहीं हो सकता तो ज़ीरो अगले के पास जाएगा। टेंस के पास भी कुछ नहीं है तो वो और आगे जाएगा। हंड्रेड्स के पास भी कुछ नहीं है तो हंड्रेड किसके पास गया? थाउज़ेंड के पास। थाउज़ेंड ने क्या किया? वन दे दिया हंड्रेड को। सिक्स थे तो यहाँ सीधा हमने काट के कर दिया फाइव, ठीक है। अब इधर से इधर आए तो कितने बचेंगे? इधर आ गए टेन, ठीक है, जीरो काट के हमने कर दिया टेन। अब टेन से किसने मांगे थे? हंड्रेड वाले से टेंस ने मांगे थे, तो इसने एक उधर दे दिया, इधर कि, कितने बच जाएँगे? नाइन बच जाएँगे, और एक उधर दे दिया तो इधर कितने बच जाएँगे? टेन बच जाएँगे। अब जीरो काट के क्या हो गया? ये भी टेन हो गया। अब इससे भी तो वंस प्लेस ने मांगे थे, तो इसने क्या किया? एक उधर दे दिया। जो हमने दे दिया सबसे पहले तो उसको काट के ठीक कर देंगे, तो एक कर दे दिया तो नाइन बच गए। अब एक उधर दिया तो कितने हो गए? टेन हो गए। यहाँ पे जीरो कट जाएगा। टेन में से सेवन गए, कितने बचे? थ्री बच गए। नाइन में से एट गए, कितने बचे? वन बच गए। नाइन में से नाइन गए, जीरो, और फाइव में से फोर गए, वन, ठीक है ना। तो मुश्किल नहीं है, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप चलते रहना है, ठीक है। आगे चलते हैं। थ्री में से सेवन नहीं जाएगा तो कैरी लेंगे। यहाँ जीरो है तो ये और आगे जाएगा, इसके पास वन है, इसने एक उधर दे दिया तो इसके पास कितने हो जाएँगे? जीरो। इधर दे दिया तो इधर हो गए टेन, इसने आगे दे दिया तो इसके पास कितने हो गए? नाइन, और इधर दिया तो कितने हुए? Ten, ten plus three thirteen हो जाएँगे, ये भी कैंसिल हो जाएगा।
अब थर्टीन में से सेवन गए तो कितने बचेंगे? सिक्स बचेंगे। नाइन में से एट गए तो कितने बचेंगे? वन बचेंगे। ज़ीरो में से नाइन नहीं जा सकते तो एट से उधर से अगले वाले से कैरी ले लिया। एट का कितना हो जाएगा? सेवन हो जाएगा और इधर कैरी गया तो ज़ीरो को काट के क्या आ जाएगा? टेन आ जाएगा। टेन में से नाइन गए, वन और सेवन में से सेवन गए, ज़ीरो। ठीक है? आगे चलते हैं question number twenty six. Six में से नाइन नहीं जाएँगे, आगे गया, उसके पास भी कुछ नहीं है। वो उससे आगे गया, उसके पास भी कुछ नहीं है। वो फिर उससे आगे गया तो फोर थे। फोर ने एक उधर दे दिया, फोर के पास हो गए थ्री और इधर कितने हो गए? टेन हो गए। ज़ीरो को काट के आ गया टेन। टेन को फिर आगे देने थे। टेन के पास बचे नाइन और ज़ीरो के पास हो गए टेन। अब इसको फिर आगे देने थे तो इसके पास कितने बचे? नाइन और इसके पास कितने बचे? टेन प्लस सिक्स, सिक्सटीन। अब सिक्सटीन में से नाइन माइनस कर देंगे तो सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे कितना आ जाएगा? सेवन माइन सेवन आ जाएगा। नाइन में से टू माइनस करेंगे कितना आ जाएगा? फिर से सेवन आ जाएगा। नाइन में से वन गया, एट आ जाएगा। थ्री में से थ्री माइनस किए, ये आ जाएगा ज़ीरो, तो आ गया eight hundred seventy seven. Twenty seventh question को देखेंगे, थ्री में से एट नहीं जाएगा तो वो क्या करेगा? कैरी लेगा। तो थ्री ने टू से कैरी ले लिया, टू के पास कितना हो गया? वन, और थ्री के पास कितना हो गया? टेन प्लस थ्री थर्टीन। अब थर्टीन में से एट माइनस करेंगे, कितना बचेगा? थर्टीन में से एट गए, फाइव बच गया। अब वन में से फोर नहीं जाएगा तो वन कैरी लेगा, कैरी लेने लगा तो इसके पास भी कुछ नहीं है, इसने आगे से मांगा। यहाँ हो गया नाइन का एट और इधर कितना हो गया? वन आया तो इधर हो गया टेन। अब इसको पीछे देना है तो इसने एक उधर दे दिया, इसके पास बचे नाइन और यहाँ पे टेन प्लस वन ये हो गए इलेवन। इलेवन में से कितना माइनस करेंगे? फोर माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? सेवन आ जाएगा, ठीक है ना। नाइन में से सेवन माइनस करें ये आ गया टू और एट में से सेवन माइनस करें ये आ गया वन, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे। वन में से नाइन माइनस नहीं होगा, इधर से ले लेंगे, इधर के पास भी कुछ नहीं है तो वो आगे गया और वो भी आगे गया। वन का काट के हो गया ज़ीरो, ज़ीरो का हो गया टेन, इसने एक उधर दे दिया तो इसका हो गया नाइन और इधर कितना हो गया टेन, इसने भी एक आगे दे दिया तो इसका कितना हो गया नाइन और आगे कितना हो गया ten plus one eleven. Eleven में से नाइन गए टू बच गया, नाइन में से फोर गए फाइव बच गया, नाइन में से सेवन जाएँगे कितना बचेगा?
टू बचेगा और ये हो गया ज़ीरो, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ज़ीरो है, आगे चलो आगे चलो आगे चलो, ज़ीरो से आगे चलो जहाँ पे है, ठीक है? सेवन में से एक गए, सिक्स हो गया। अब यहाँ पे कितना है? ज़ीरो तो सिक्स ने एक उधर दे दिया तो इधर कितने हो गए? टेन, इसने उधर दिया नाइन, इसके पास आए टेन, इसने भी उधर दिया तो इधर कितने हो गए? नाइन और इधर कितने हो गए? टेन। टेन में से फाइव गए फाइव, नाइन में से सिक्स गए थ्री, नाइन में से फाइव गए four, six minus six zero, तो कितना आया? Four hundred thirty five. Next है सेवन थाउजेंड थर्टीन और माइनस करना है five thousand one hundred sixty eight. Three three में से एट जाएँगे नहीं, कैरी ले लिया, वन का हो गया ज़ीरो, इधर हो गया ten plus three thirteen. Thirteen में से एट माइनस कर दिए, जब थर्टीन में से एट माइनस करेंगे आ जाएगा फाइव। ज़ीरो में से सिक्स नहीं जाएँगे, आगे चलेगा, उसके पास भी कुछ नहीं है तो वो भी आगे चलेगा। सेवन का हो जाएगा सिक्स, एक उधर आया तो कितना हो जाएगा टेन। अब इसको भी पीछे देना है तो इसका एक कम हो गया नाइन और इसके पास कितने आ गए टेन हो गए। टेन में से सिक्स गए कितने हो जाएँगे, देखो टेन था, वन से इधर चले गया ना, एक तो इधर गया तो यहाँ से आया, यहाँ हो गया ज़ीरो, अब उधर से ले लिया ये हो गया टेन। टेन में से सिक्स गया फोर नाइन, नाइन में से वन गया एट और सिक्स में से फाइव गए वन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वन में से फाइव नहीं जाएगा, कैरी लेंगे, थ्री का कितना हो गया टू, इधर आ जाएगा ten plus one eleven, eleven में से फाइव गए सिक्स, टू में से सिक्स नहीं जाएँगे, इधर से कैरी ले लिया, वन का हो गया ज़ीरो और इधर कितने हो जाएँगे टेन प्लस टू ट्वेल्व हो गए, ट्वेल्व में से सिक्स गए सिक्स बचेंगे, ज़ीरो है, ज़ीरो में से सेवन नहीं जाएँगे, इधर से कैरी ले लिया, इधर हो गए थ्री और इधर आया टेन, तो टेन में से सेवन गए three, three minus three zero, ठीक है। तो ये हुआ हमारा answer. Thirty two eight thirty second sum हम देखते हैं। फोर में से एट जाएगा नहीं, आगे से कैरी लेंगे, उसके पास भी कुछ नहीं है, वो उससे आगे जाएगा, उसके पास भी कुछ नहीं है, वो उससे आगे जाएगा, उसके पास भी कुछ, उसके पास कितना है सेवन, तो सेवन से कैरी ले लिया, सेवन से कैरी लेगा तो इधर कितने हो गए सिक्स, इधर कितने हो गए टेन, उसको आगे देगा तो इधर कितने हो गए नाइन, इधर कितने हो गए टेन, ये फिर आगे देगा तो इधर कितने हो गए नाइन और इधर कितने हो गए टेन प्लस फोर फोर्टीन। अब फोर्टीन में से एट माइनस करेंगे, फोर्टीन में से एट गए तो कितने आ जाएँगे सिक्स आ जाएँगे, नाइन में से फोर गए फाइव आ जाएँगे, नाइन में से थ्री गए सिक्स आ जाएगा, सिक्स में से फोर गए टू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हुआ थर्टी थर्ड सम।
यहाँ पे कुछ नहीं है, सीधे सिक्स से लेना स्टार्ट करते हैं। सिक्स में से एक गया, इधर कितना हो जाएगा? फाइव, इधर कितना हो गया? टेन आ गया, इसने आगे दे दिया तो इधर हो गया नाइन और इधर हो गया टेन। टेन में से फाइव गए, फाइव, नाइन में से सेवन गए, टू, फाइव में से नाइन नहीं जाएँगे, इधर से कैरी लिया, इधर हो गए फोर और इधर ten plus five fifteen. Fifteen में से नाइन गए सिक्स, इधर आ गया six, four minus four zero, ठीक है। तो ये हुआ हमारा answer six hundred twenty five. Question number thirty four देखते हैं। फोर में से फाइव जाएगा नहीं, आगे से कैरी लेंगे, सिक्स का क्या हो जाएगा फाइव और फोर का क्या हो जाएगा ten plus four fourteen. Fourteen में से फाइव जाएँगे, नाइन आ जाएगा। फाइव का, फाइव में से सेवन माइनस नहीं होगा, कैरी ले लेंगे। वन का हो गया ज़ीरो और इधर दे दिया तो आ गया फिफ्टीन। फिफ्टीन में से सेवन माइनस करेंगे, कितना बचेगा एट। ज़ीरो में से थ्री नहीं जाएगा, इधर से कैरी ले लिया। फाइव का क्या हो गया फोर और वन उधर गया तो क्या हो जाएगा टेन। टेन में से थ्री गए सेवन और फोर में से टू गए two, two thousand seven hundred eighty nine. Thirty fifth question देखेंगे। टेन में से फाइव नहीं जाएगा, कैरी ले लेंगे, फाइव का हो जाएगा फोर और ज़ीरो का हो जाएगा टेन। टेन में से फाइव गए फाइव, फोर में से सिक्स माइनस नहीं होंगे, इधर से कैरी ले लिया, सिक्स का हो गया फाइव और इधर टेन गया तो टेन प्लस फोर फोर्टीन। अब फोर्टीन में से सिक्स गए तो ये आ जाएगा एट। फाइव में से फोर गए वन, सिक्स में नाइन में से सिक्स गए थ्री। नेक्स्ट है ज़ीरो में से सिक्स नहीं जाएगा, आगे कैरी लेने के लिए नहीं है, इधर लेंगे। वन का हो गया ज़ीरो, उधर गया टेन, कैंसिल हो गया। अब टेन से फिर देना है तो इधर हो गया नाइन, इधर गया कितना टेन, तो टेन में से सिक्स गए फोर, नाइन में से सेवन गए टू, ज़ीरो में से थ्री माइनस नहीं होगा तो कैरी ले लेंगे, सेवन का सिक्स हो जाएगा और इधर कितना हो जाएगा टेन, टेन में से थ्री गए सेवन और सिक्स में से टू गए फोर, ठीक है। आगे चलते हैं, सेवन में से एट माइनस नहीं होगा तो कैरी लेंगे, इधर से लिए इधर कितने हो जाएँगे सेवन से सिक्स, इधर कितने हो जाएँगे सेवनटीन, इधर कितने हो जाएँगे सेवनटीन में से एट गए नाइन, सिक्स में से एट फिर से नहीं जाएगा, कैरी लेंगे, सेवन का कितना हो जाएगा सिक्स, इधर कितना हो जाएगा ten plus six sixteen, sixteen में से एट गए एट, सिक्स में से एट फिर से नहीं जाएँगे, सेवन का कितना हो जाएगा सिक्स और इधर कितना हो जाएगा ten plus six sixteen, sixteen में से एट गए एट, सिक्स में से थ्री गए थ्री, तो ये कितना आ गया three thousand eight hundred and eighty nine, ठीक है। नेक्स्ट है थ्री में ज़ीरो में से थ्री नहीं जाएँगे, कैरी लेंगे, यहाँ कुछ नहीं है तो ये आगे चलेगा और ये उससे आगे चलेगा। सिक्स का हो गया फाइव, इधर हो जाएगा टेन, ठीक है। टेन में से फिर उधर चले गए तो यहाँ हो गया नाइन, इधर आ गया टेन, फिर उधर गया तो इधर हो गया नाइन, इधर कितना हो गया टेन, टेन में से थ्री गए सेवन, ठीक है, टेन में से थ्री गए सेवन, नाइन में से फाइव गए, नाइन में से फाइव जाएँगे फोर, नाइन में से नाइन गए ज़ीरो, फाइव में से थ्री गए टू। ये था question number thirty eight. Question number thirty eight में क्या बोल रहा था? फाइंड द डिफरेंस बिटवीन, इनका डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस हमेशा हम कैसे निकालेंगे? बड़े में से छोटे नंबर को माइनस करेंगे। बड़ा नंबर कितना है? थ्री थाउज़ेंड बड़ा है six thousand? Of course six thousand. तो सिक्स थाउज़ेंड को हमने कहाँ रखा? सिक्स थाउज़ेंड को रखा ऊपर और three thousand nine hundred fifty three को हमने रखा नीचे। उसके बाद हमने वन सेंस हंड्रेड थाउज़ेंड जैसे लिखते हैं वही लिखा और कॉलम वाइज सॉल्व करने लगे। अगर सिंपली सॉल्व हो जाए तो ठीक है, नहीं होगा तो हम कैरी ले लेंगे, बोरो कर लेंगे दूसरी जगह से, ठीक है ना। तो आप thirty eight, thirty nine, forty तीनों सम सेम है, ऐसे ही आप खुद कर लेंगे। हमने ऑलरेडी बहुत सारे सम प्रैक्टिस कर लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में भी क्या करना है? माइनस करना है। कैसे करेंगे? फोर्टी वन बता दूँगी, फिर फोर्टी सिक्स तक आपको खुद करने हैं। वन में से एट नहीं जाएगा तो उधर से कैरी ले लिया, उधर से कैरी लेंगे तो सेवन का क्या हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। और इधर टेन, टेन प्लस वन कितना हो गया? इलेवन, इलेवन में से एट गए थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब सिक्स में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या आएगा? थ्री, ठीक है। देखो यहाँ पे बीच वाला नंबर जो मिसिंग नंबर है उसको हमें फिल करना है। तो अब यहाँ पे मेरा बच गया सिक्स, सिक्स में से मैं कितना, सिक्स में से मैं थ्री माइनस करूँगी तो जितना भी आएगा वो यही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि हमने एक रूल पढ़ा है, बड़े में से छोटे नंबर को माइनस करा तो जो रिजल्ट आया उसके बाद जब हमने छोटे दो भी नंबर, छोटे वही दो नंबर रिजल्ट और छोटे नंबर को जब ऐड करा तो दोबारा से हमारा ग्रेटर नंबर या लार्जर नंबर आ जाता है। तो अब यहाँ पे तो क्या था, वन में से एट माइनस हो नहीं सकता था तो उधर से कैरी ले लिया, इलेवन में से एट माइनस कर दिया तो हमारा क्या आ गया, थ्री आ गया। सेवन का तो क्या बना, सिक्स बना। अब सिक्स में से मेरे को कितना थ्री माइनस करना है तो जो भी नंबर आएगा वो यहीं पे लिखा जाएगा, तो ये आ गया थ्री। अब देखो यहाँ कुछ नहीं दिया पर इसमें से ये माइनस करा तो मेरा फाइव आ गया। तो अगर मैं इन दोनों का नंबर प्लस कर, इन दोनों नंबर को प्लस कर दूँगी तो भी तो वही नंबर आएगा जो यहाँ आना चाहिए। तो मैंने फाइव प्लस टू करा तो आ गया सेवन, इसका मतलब ये भी फिल हो गई। अब देखेंगे सिक्स में से फोर आंसर आना चाहिए, तो मैं डायरेक्टली सिक्स में से फोर ही ना माइनस कर दूँ। सिक्स में से जब मैंने माइनस किया फोर तो आंसर आ गया टू आ गया, तो ये मेरा स्टेटमेंट बन गई। अब आप इसको माइनस करके देखेंगे तो बिल्कुल सेम आएगा, दोनों तरीके से जैसे भी करना है, इसमें से इसको माइनस करो तो ये आ जाएगा, इन दोनों को प्लस करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसको ऐसे करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपका homework क्या रहेगा जल्दी से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टी एट से स्टार्ट करेंगे और कहाँ तक करेंगे, फोर्टी सिक्स तक। ये आपका homework रहेगा, ठीक है। जब तक आप ये करेंगे, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे आगे। Thank you.